आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी सुनाता हूँ। कहानी ruskin bond की है, द ब्लू अम्ब्रेला. कहानी है उत्तराखंड के गढ़वाल के एक छोटे से गाँव की, एक छोटी सी बड़ी प्यारी सी बच्ची बिनिया से। ये लड़की अपनी माँ और अपने भाई बिज्जू के साथ में रहती है। इसके फादर की डेथ हो चुकी है और गरीबी में ज़िंदगी जी रहे हैं। बिनिया की उम्र लगभग दस साल है। अपने हाथ में रंग बिरंगी चूड़ियाँ पहनती है और अपने गले में एक चीते के नाखून का, एक चीते के नाखून का नेकलेस, माला टाइप से। अब वहाँ के लोग इस टाइप के नेकलेस को लकी मानते थे। अब एक दिन ये बिनिया अपनी दो गायें भी हैं इनके पास में, उनको चराने के लिए लेकर गई। तो उसने क्या देखा, जब उसकी गायें इधर उधर घूम रही थी तो सामने इसने देखा कि कुछ लोग पिकनिक मनाने आए थे। वो लोग इस गाँव के तो लग नहीं रहे थे, लग रहा था कहीं बाहर से आए हैं। तो उसकी नजर पड़ती है एक छाते पर जो कि खुला जमीन पर रखा हुआ था उनके पास में, उन लोगों के पास। वो छाता देखने में बहुत ही खूबसूरत था, सिल्क मखमल के कपड़े का। अब बिनिया को वो छाता देखते ही पसंद आ गया। वो लगातार उस छाते को देखे जा रही थी। तभी उन पिकनिक मनाने वालों में से एक लेडी की नजर पड़ती है बिनिया पर। बिनिया ने जो गले में चीते के नाखून की माला पहन रखी थी वो उस लेडी को बहुत पसंद आई। उस लेडी ने बिनिया को अपने पास बुलाया और बोली, क्या तुम इस माला को बेचोगी? तो बिनिया ने मौका देखते ही ब्लू अम्ब्रेला उनसे मांग लिया कि आप मुझे अम्ब्रेला दे दो, मैं आपको माला दे दूँगी। तो इस तरह बिनिया ने उस नेकलेस के बदले में वो ब्लू अम्ब्रेला ले लिया और बिनिया उस छाते को अपने घर ले आई। वो छाता पूरे गाँव का सबसे खूबसूरत छाता था क्योंकि सिल्क के कपड़े का था, मखमल के कपड़े का। वो उस छाते को कभी बंद नहीं करती थी, जहाँ भी जाती थी अपने साथ लेकर जाती थी। धीरे धीरे वो छाता पूरे गाँव में फेमस हो गया। सब लोग उसकी तारीफ करते थे, सब लोग उससे जलते भी थे। अब कहानी में एक और कैरेक्टर की एंट्री होती है। कैरेक्टर है एक चाय वाला, राम भरोसा। ये अपनी दुकान में कुछ टॉफियां वगैरह भी रखता था। बिज्जू और बनिया इसके पास में टॉफियां खरीदने आते थे। तो राम भरोसा को भी ये ब्लू अम्ब्रेला पसंद आ गया सिल्क का। तो जब बिनिया उसके पास में टॉफी लेने आई तो उसने उससे पूछा, राम भरोसा ने, कि तुम्हें ये छाता कहाँ से मिला? ये तो सिल्क का है, बड़ा महँगा लग रहा है, ये तो मेम साहब लोगों के पास में होता है, तुम्हारे पास में कैसे आया? तो उसने बता दिया कि ये मुझे अपने चीते के नेकलेस के बदले में मिला है। तो राम भरोसा बोला कि अच्छा, लेकिन तुम इस छाते का करोगी क्या? ना तो अभी धूप है ना बारिश हो रही है। एक काम करो, एक आइडिया देता हूँ, ये छाता मुझे बेच दो, मैं तुम्हें इसके बदले में पाँच रुपये दूँगा। लेकिन बिनिया बोली कि इस छाते की कीमत पंद्रह रुपये है। तो वो बोला अच्छा तो चलो दस रुपये देता हूँ। उसने फिर मना कर दिया, चलो बारह रुपये। तो बिनिया बोली मैं यहाँ पर टॉफ़ी लेने आया हूँ, सौदा करने नहीं। राम भरोसा चुपचाप उसको टॉफ़ी दे देता है और छाते को देखता रहता है।
अब धीरे धीरे बरसात का मौसम आ गया। धूप और बरसात झेलते झेलते वक्त के साथ उस छाते का कलर भी फीका पड़ गया। लेकिन अब भी वो पूरे गाँव का सबसे खूबसूरत छाता था और बिनिया उससे बहुत प्यार करती थी। अब उस चाय वाले राम भरोसा ने एक लड़के को अपने यहाँ पर काम पर रखा। उस लड़के का नाम था राजा राम, जो बहुत ही चालाक किस्म का लड़का था। उसने तुरंत नोट कर लिया कि उसका सेठ राजा राम उस नीले छाते को देखकर बहुत ज़्यादा दुखी दुखी सा फील करता है। उसने एक दिन मौका पाकर राम भरोसा से अपने सेठ से पूछ ही लिया कि सेठ जी बात क्या है। राम भरोसा ने अपने नौकर को राजा राम को सारी बात बता दी कि मुझे वो छाता बहुत पसंद है। मैंने उस लड़की से बेचने को भी कहा, लेकिन उसने मना कर दिया। राजा राम ने पूछा, आपको क्या काम उस छाते का? आप तो बाहर भी नहीं निकलते हो, ना धूप में ना बारिश में। तो उसने कहा, मेरा भी दिल है, मुझे भी चीज़ें पसंद आती है। राजा राम ने चीज़ें देखी, समझी, उसके बाद कुछ सोचकर उसने कहा कि ठीक है, आप अगर मुझे तीन रुपए दोगे तो वो छाता मैं आपको ला कर दूँगा। तो राम भरोसा बोला, क्या मतलब है तुम्हारा? तुम वो छाता चोरी करोगे, तुम चोरी करके वो छाता लाओगे और मैं तुमसे वो छाता ले लूँगा। राजा राम बोला कि छाता तो सेठ जी आपको वैसे भी मिलने से रहा, अगर आपको छाता चाहिए तो यही एक रास्ता है, मैं आपको वो छाता ला कर दूँगा, आप जो कुछ भी करो ये आपकी प्रॉब्लम है, मुझे बस बदले में तीन रुपए चाहिए। ऐसा ऐसा कहकर उसने राम भरोसा को राजी कर लिया। इसके बाद वो बिनिया का छाता चुराने गया, लेकिन वो छाता चुराते वक्त बिनिया के भाई बिज्जू ने उसे देख लिया। बिज्जू ने उसे पकड़ा तो मारने लगा। उसने उससे पूछा कि तुम ये छाता क्यों चुराने आए थे? तो राजा राम ने यहाँ पर झूठ बोल दिया। उसने कहा कि मेरे सेठ जी राम भरोसा ने मुझसे कहा था कि तुम ये छाता नहीं चुरा के लाओगे तो मैं मैं तुम्हें काम से निकाल दूँगा। अब बिनिया का ये छाता चुराने की बात धीरे धीरे पूरे गाँव में फैल गई। लोग अब राम भरोसा की दुकान पर जाना बंद कर दिए कि राम भरोसा ने अपने नौकर को चोरी करने के लिए बोला। राम भरोसा पूरा पूरा दिन दुखी रहकर अपनी दुकान पर बैठा रहता था। वो दुखी दुखी सा रहता था, खाता पीता भी बहुत कम था और सीजन भी चला गया था, तो पैसे की दिक्कत से उसने राजा राम को भी अपनी दुकान से निकाल दिया था। बिनिया जब भी अपने भाई बिज्जू के साथ में वहां से निकलती थी और राम भरोसा की हालत को देखती थी तो कहीं ना कहीं सोचती थी कि इसकी इस हालत की जिम्मेदार मैं ही कहीं हूँ। और बहुत दिनों बाद एक दिन राम भरोसा की दुकान पर बिनिया गई दस पैसे लेकर। राम भरोसा इतने दिनों बाद अपनी दुकान पे किसी कस्टमर को देखकर थोड़ा एक्साइटेड हो गया, लेकिन बाद में उसने सोचा कि कहीं बिनिया अपना छाता दिखाकर मुझे चिढ़ाने तो नहीं आई है। लेकिन फिर भी उसने बिनिया को टॉफ़ी निकाल कर दी और बिनिया टॉफ़ी लेकर वहां से चली गई। बिनिया के जाने के बाद राम भरोसा ने देखा कि काउंटर पर छाता पड़ा था, वही नीला छाता जिसको वो इतने टाइम से चाहता था। बिनिया शायद उस छाते को उस काउंटर पर भूल गई थी।
राम भरोसा अपनी दुकान से निकला और छाता लेकर बिनिया की तरफ़ दौड़ने लगा। उसने बिनिया को रोककर बोला कि तुमने ये छाता मेरी दुकान पर छोड़ दिया। तो बिनिया अपना सिर हिलाकर बोलती है कि इसे आप ही रख लो, मुझे ये नहीं चाहिए। राम भरोसा बोला कि अरे ये तो कितना सुंदर छाता है, अब भी ये गाँव का सबसे खूबसूरत छाता है। बिनिया बोली कि हाँ मुझे मालूम है, लेकिन एक छाता ही तो सब कुछ नहीं होता। ये कहकर बिनिया ने अपना बड़प्पन दिखाया और राम भरोसा को भी कोई भी मिलता तो सबको ये बोलता कि बिनिया ने ये छाता उसे गिफ्ट में दिया है। और लोगों ने भी फिर से राम भरोसा की दुकान पर आना जाना शुरू कर दिया। अब एक रात क्या होता है, राम भरोसा की दुकान पर एक भालू आता है तो भालू एक कद्दू से टकराकर उसका नाखून टूट जाता है। वो नाखून राम भरोसा को मिलता है। उसने क्या किया, उस नाखून से एक नेकलेस बनवाकर बिनिया को गिफ्ट कर दिया। और यहीं पर यह कहानी खत्म होती है। उम्मीद करता हूँ आपको ये स्टोरी पसंद आई होगी दोस्तों। आज की वीडियो में बस इतना ही।